हेलिक्स एंगल जो सबसे इंपोर्टेंट है जहां से कोशन पूछा जाता है एक जाम में अगर ड्रील के लिए बात करें यह ड्रील का एक्सिस है एक्सिस से यह जो फ्लूट जिसकोन पर ग्राइंड होते हैं अगर फ्लूट के सता को टच करके यह लाइन ड्रो करें तो इसके बीच का यह जो एंगल होता है इसको बोलते हैं हेलिक्स एंगल या ड्रील में इसी को क्या बोल जाता है रेक एंगल भी बोला जाता है सबसे पहला question तो यही पूछ लिया जाता है कि drill में helix angle का मतलब क्या है option में देता है clearance angle rake code तो हम लोग क्या करेंगे rake angle generally यह अलग-अलग drill में अलग-अलग रखा जाता है और अलग-अलग material के अधार पर जैसे add metal के लिए यह कम होता है और soft metal के लिए क्या होता है ज्यादा होता है helix angle इसके लिए हम लोग चर्चा करते हैं लेकिन आम साधारों धातुओं के लिए जो समानेता average रूप से normal रूप से प्रयोग किया जाता है यह जो एंगल होता है साड़े 27 डिगरी एंगल होता है helix angle यह question पूछा गया है इसरों में कई अक बार तो यह द्यां रखना है helix angle twist drill में कितना होता है साड़े 27 डिगरी material का नाम लेकर के पूछेगा तो हम लोग उसके लिए अलग-अलग देखते है यहां पर अगर एक-एक पॉइंट के बारे में देखे तो इसे flute angle या rake angle भी कहा जाता है यहां से भी question पूछ लिया जाता है दूसरे नाम से कि drill में drill में helix angle कि इसको बताता है तो rake angle को नहीं तो flute angle को drill की दूरी के साथ flute जिस कोड़ पर grind होता है उसे का बोलते हैं helix angle यह घुमाओदार होता है इसलिए का बोलते हैं helix helix बोलते हैं और इस angle को बोल जाता है helix angle इसे तीन तरीके से बनाते हैं जैसे hard metal, normal metal और soft metal में drilling करने के लिए इसको अलग-अलग angle के रूप में बना दिया जाता है और उसको अलग-अलग term से जाना जाता है जैसे h, n और s, h मतलब hard metal में drilling करने के लिए, n मतलब normal और s मतलब क्या soft में, तीन टाइप से बना जाता है यहाँ पर h type helix code hard metal के लिए, n टाइप normal के दातुओं के लिए, और s type क्या होता है, soft metal में drilling करने के लिए होता है यह के करके यहाँ पर भी इनके लिए समझते हैं, इसके बाद आम तोर पर जो helix angle यह रेक angle होता है, कि नहीं होता है, साड़े सता 20 degree, यह question पूछा जाता है यह drill के बयास के अनुसार भी अलग-अलग होता है, यहाँ पर इतना point note down कर लिए, फिर और समझते हैं यहाँ पर, यहाँ पर अगर हम लोग बात करें, तो यह helix angle material के प्रवीरती के अधार पर, soft है, hard है, यह normal दातु है, उसके अधार पर अलग-अलग दिया जाता है, इसके के लिए समझते हैं, कैसे, तो generally drill में अगर देखेंगे, तो यहाँ पर देख सकते हैं, यह hard metal के लिए H, normal के लिए H, और soft metal के लिए H, जो hard metal में यह जो helix angle होता है, यानि axis से और flute के बीच का जो angle होता है, यह कम रखा जाता है, कितना रखते हैं, तो 8 से 13 degree तक रखा जाता है H type drill के लिए, यहाँ पर देखेंगे, थोड़ा सा figure को समझ लेते हैं, यहाँ पर इस drill में देखेंगे, यहाँ से hard metal के लिए, यह एगर axis है, तो इसके बीच का यह जो code है, यह code है, यह code है, यहाँ पर इसमें देखेंगे, यह अलग drill है, N type, यानि normal दातुओं के लिए, इसक इसके बीच के यह angle देखेंगे, फ्लूट के साथ, यह angle है, अब यहाँ पर एक चीज़ समझते हैं, generally, जब hard metal की drilling करना होता है, तो उसके लिए, यह angle कम रखते है, soft metal के लिए, normal metal के लिए, देरे-देरे angle क्या होता है, बढ़ते जाता है, और soft metal के लिए, यह angle जो होता है, य इसके लिए बहुत ज़्यादा रखा जाता है, क्यों, ऐसा क्यों करते हैं, समझे इसके लिए, जो, यह drill में फ्लूट होता है, इसका main function क्या होता है, main purpose, तो चीप को बाहर निकलने के लिए, और point coolant को पहुंचाने के लिए, चीप बाहर निकलने के लिए, हम लोग क्या करत बनता है, बड़ा बनता है, और लंबा लंबा बनता है, घुंगराला, घुमावदा, तो उस पर अगर ज्यादा एंगल भी रखेंगे, तो चीप असानी से क्या होता है, बाहर निकल जाता है, यानि चीप निकलने का जो प्रकिरिया एक ऐसे होता है, तो drill के दोनों motion के combination के ये पहले भी समझें कैसे, यानि rotation और फिर हम लोग फिट देते हैं, तो नीचे जाता है, तो rotation और translation की वज़ा से ये क्या होता है, नीचे से चीप बाहर एक lifting force जनरेट होता है, प्वाइंट के तरफ से जिसके कारण, फ्लूट के सहारे चीप क्या होता है, बाहर आ जाता है, तो यहाँ पर अगर इन चीजों को समझना है, तो इसके लिए समझते हैं, जैसे ये तीन तरीके के पहाड है, ये पहाड है, ये ज्यादा इस तरह से stiff है, खड़ा है, ये थोड़ा कम खड़ा है, ये कम खड़ा है, अगर इस पर हम लोगों को चड़ना है, ये कोई आदमी सबसे ज्यादा मेहनत किς पर लगेगा चड़ने में असके साथ अगर और hard metal में देखेंगे जैसे cast iron high carbon steel तो उनका chip क्या होता है चोटा चोटा बनता है और soft metal जैसे aluminium copper इनका क्या होता है थोड़ा बड़ा बनता है इस तरह से धागे के जैसा फ्लूट पकड़के आसानी से आजाते है यानि इस तरह से high helix angle भी रखेंगे soft metal के लिए तो ये आसानी से क्या होता है ये फ्लूट के सारी निकल जाता है क्योंकि बड़ा बड़ा chip बनता है लेकिन जो hard metal होता है उसमें अगर इस तरह का ज्यादा angle दे देंगे तो ये बाहर निकल ही नहीं पाएगा अंदर ही रहा जाएगा फांज जाएगा तो फिर drilling करन ये regular helix drill है जो normal n-type material के लिए यहाँ पर इनका जो helix angle होता है जैसे छोटे-छोटे-छोटे chip बनते हैं तो ये आसानी से बाहर निकल जाते हैं और ये high helix angle drill है जिसमें ग्रूब जो होता है ग्रूब का angle ज्यादा होता है ये soft material के लिए होता है बड़े-बड़े chip आसानी से इकल जाते हैं अगर यहाँ पर देखेंगे यह high helix angle है इस ड्रील में देखेंगे तो इसका मतलब यह है कि इसका जो यह helix angle यह फ्लूट वाला यह ग्रूब है यह ज्यादा गाहरा होता है अंदर की तरफ होता है तो एंगल भी क्या बनेगा ज्यादा बनेगा तो soft metal के यह परयोग किये जाते हैं समान तोर पर यह hard soft दोनों के लिए परयोग कर सकते हैं इसके लिए जो होता है यह flute का यहारा होता है यह flute angle होता है यह कम होता है कितना होता है यह 16-30 डिगरी तक नहीं तो और भी बोल सकता है इसी तरह से गर इसके लिए देखCUечь है सुलो हैलिक्स एगल यानि हाट मेटल मेलिए हाट मेटल की डिलिंग करने के लिए तो यहाँ पर देखेंगे यह जो हैलिक संगा है गामुषा कékणा रहा है जिसके कारण चीप आसानी से क्या होता बाहर निकल आता हैście यहां से भी कोश्चन पूचा जाता है इस टाइब के ड्रिल के लिए उसका हैलिक्स एंगल कितना होता है इसी कंसेप्ट से हैलिक्स एंगल के कंसेप्ट से भी एक कोश्चन पूचा जाता है इस रो में पूचा गया कोश्चन है और अलग अलग एक जाम में भी बार बार पूचे जाते हैं question है कि आप एक drill को soft metal में drilling करने के लिए कैसे पाचान सकते हैं तो उसको पाचानने के लिए option उसमें दिया था कि उसका helix angle यानी rake angle होगा या flute angle होगा high होना चाहिए यानी ज्यादा होना चाहिए यानी high helix angle होना चाहिए low होना चाहिए, medium होना चाहिए, दोनों होना चाहिए तो soft metal में drilling करने के लिए उसका helix code कैसा होना चाहिए यानि rake angle कैसा होना चाहिए high ये soft metal के drilling के लिए ठिक, उसके बाद अगर normal के लिए बात करेंगे तो ये क्या होता है कम होता है इस तरह से angle काम लोग range बता सकते है